नमस्कार, मैं प्रिया राज और आप देख रहे हैं ek news 24। आए दिन सोनाक्षी सिन्हा काफी चर्चे में है। जिस तरह से सोनाक्षी सिन्हा शादी करने वाली है, सोनाक्षी सिन्हा को कौन नहीं जानता है। जिस तरह से वो अपने पूरे बोल्ड तरीके से, बोल्ड अंदाज में काफी पसंद करते हैं फैंस उन्हें। जिस तरह से वो बोल्डली बोलती हैं और उनमें काफी स्वीटनेस भी भरी होती है। सोनाक्षी सिन्हा कई फिल्मों में काम कर चुकी है। जिस तरह से उनके गाने आते हैं, लोग काफी चर्चे करने लगते हैं। सलमान खान से लेकर कई ऐसे तमाम सेलिब्रिटीज के साथ उन्होंने मूवी पे काम किया है। इसी बीच अब सोनाक्षी सिन्हा शादी करने जा रही हैं। जी हाँ, उन्होंने शादी करी है जहीर इकबाल से। उसको बता दें कि कई लोगों का कहना था कि सोनाक्षी एक मुस्लिम समुदाय के लड़के से शादी कर रही है, यानी एक मुस्लिम समुदाय के सेलिब्रिटी से शादी कर रही है। लोग ने उन पे कई आरोप भी लगाए, जहां उन्होंने उनके पापा को लेकर यानी शत्रुघ्न सिन्हा को घेरे में लिया। जिस तरह से लोगों ने कहा कि वो बिहार के हैं और उन्हें बिहार की परंपरा नहीं पस-, पता है। जैसे ही उन्होंने मूवी में कैरियर अपना बनाना शुरू किया तो अब मूवी में जाने के बाद उन्होंने लगता है अपनी परंपरा को भी भूल गए हैं। वो अपनी बेटी की शादी एक मुस्लिम समुदाय के सेलिब्रिटी से कर रहे हैं। पर इसी बीच शत्रुघ्न सिन्हा ने लोगों की बातों पर चुप्पी साथ बैठे थे, लेकिन अब एक नया बयान जारी आया है, शत्रुघ्न सिन्हा ने किया है, जो कि काफी सोनाक्षी सिन्हा और जहीर इकबाल के शादी में लेकर एक रोमांचक तरह की चीजें सामने आई है। आपको बता दें कि शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा है कि सोनाक्षी मेरी प्यारी बेटी है और मैं गर्व करता हूं जिस तरह से वो फिल्म कैरियर में अपना रोल निभाती है, जिस तरह से वो एक नया चेहरा बना ली है फिल्म में, अपनी एक कैरियर को लेकर, अपने बोल्ड अंदाज को लेकर के वो हमेशा आगे रखती है। मुझे इस बात का प्राउड है, मैं उस पर गर्व करता हूं। और रहा बात शादी का, तो ये उसकी पसंद है, मेरा इसमें कोई दोष नहीं है। मैं चाहता हूं कि मेरी बेटी खुश रहे, खुशी से जिए, उसकी पसंद मेरी पसंद। इसी बीच उन्होंने अपने अंदाज में जिस तरह से शत्रुघ्न सिन्हा का फेमस डायलॉग खामोश को लेकर अपने अंदाज में लोगों को एक संदेश दे दिया है। आइए हम आपके बीच साझा करते हैं। सोनाक्षी सिन्हा 23 जून को जहीर इकबाल से शादी करने वाली है। दोनों करीब 7 साल से एक दूसरे को डेट कर रहे थे। इस बीच खबर आ रही थी कि सोनाक्षी के पिता शत्रुघ्न सिन्हा ने इस बात से नाराज है कि सोनाक्षी सिन्हा ने उन्हें शादी के बारे में बिल्कुल नहीं बताया और ये अफवाह थी कि वो शादी में शामिल नहीं होंगे। हालांकि अब शत्रुघ्न सिन्हा ने इस सभी खबर पर फुल स्टॉप लगा दिया है। शॉटगन ने उन खबरों को खारिज किया है जिनमें दावा किया गया था कि वह अपनी बेटी सोनाक्षी सिन्हा से नाराज हैं और शादी में ना शामिल होने की योजना बना रहे हैं। वहीं शत्रुघ्न सिन्हा ने सभी खबरों को फर्जी बताया है।
आपको बता दें, टाइम्स नाउ जूम से बातचीत में उन्होंने कहा कि मुझे बताओ आखिर यह किसकी जिंदगी है। यह मेरी इकलौती बेटी सोनाक्षी की जिंदगी है जिस पर मुझे बहुत गर्व है और मैं उससे बेहद प्यार करता हूं। वह मुझे अपनी ताकत कहती है। मैं निश्चित रूप से शादी में शामिल होऊंगा। शत्रुघ्न ने यह भी कहा कि सोनाक्षी के पास अपना लाइफ पार्टनर चुनने का पूरा अधिकार है और मैं उसके फैसले में उसका सपोर्ट करता हूं। वहीं सोनाक्षी के होने वाले पति जहीर इकबाल के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा कि सोनाक्षी और जहीर को साथ में जिंदगी बितानी है, दोनों एक साथ बहुत अच्छे लगते हैं। उन्होंने आगे कहा कि जो लोग भी ये फर्जी खबर फैला रहे हैं उन्हें सुनकर ऐसा लग रहा है कि वे इस खुशी के मौके पर निराश हैं, क्योंकि वे झूठे के अलावा और कुछ नहीं फैला रहे हैं। मैं उन्हें अपने सिग्नेचर डायलॉग से सावधान करना चाहता हूं, खामोश, इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है। बता दें कि इससे पहले शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा था कि उन्हें अपनी बेटी सोनाक्षी की शादी में कोई जानकारी नहीं थी, उन्हें जो भी जानकारी मिली वो मीडिया से मिली। तो जैसा कि अभी आपने सुना कि किस तरह से शत्रुघ्न सिन्हा अपनी बेटी sonakshisinha के शादी को लेकर इस तरह की बातें कहा। उन्होंने कहा कि वो मेरी बेटी है, मैं उसे बहुत प्यार करता हूं। और रहा बात जहीर इकबाल का, तो वो दोनों साथ में काफी अच्छे लगते हैं और सोनाक्षी बहुत प्यार करती है उनसे, वो भी बहुत प्यार करते हैं। तो मुझे इसमें कोई नाराजगी नहीं है, दोनों की शादी में बिल्कुल शामिल हूँगा, ये मेरी बेटी का शादी है। और ऐसा कैसा हो सकता है कि एक बाप अपनी बेटी की शादी में ना जाए। और मीडिया का रहा सवाल, तो मीडिया ऐसे आए दिन तमाम गलत फहमियां फैला रही है कि मैं शादी में शामिल नहीं हूंगा। इसी बीच आपको बता दें कि पहली खबर थी कि शत्रुघ्न सिन्हा को और उनकी ही बेटी, उनकी ही अपनी प्यारी बेटी सोनाक्षी सिन्हा के शादी के बारे में मीडिया से ही पता चला था। पर आए दिन जिस तरह से शत्रुघ्न सिन्हा ने अपने डायलॉग से खामोश, आपका इसमें कोई लेना देना नहीं है, इस तरह के डायलॉग देकर उन्होंने लोगों के मुंह पे चुप्पी साथ बैठाए थे। उन्होंने कहा कि अपने मुंह पे ताला लगा लीजिए, ये मेरी बेटी का शादी है, मैं अवश्य जाऊंगा। तो आज के लिए इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के साथ आप हमारे साथ जुड़े रहिए ek news 24 पर। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए। धन्यवाद।